इसका आधा पार्ट में और लिखके आपको पूरा कुशन समझाऊंगा कि पूरा कुशन है कि दिस्क्रीट डिस्टिबूशन का कुश्चन है जिसके अंदर हमारे पार दो पार्टिकल्स है और दोनों के बीच में सेपरेशन ट्वाइस और यह सेंटर है सेंटर से सिमेट्रिक है अधिससफ फिर से आगें और फिर इनका जो सेंटर उसको बहुम जो उर वहां से उपॉइंट है वह का इंड ओफ इसकी प्रपयणिकर बान इसकैट और यह नुशें कि वहां पर नहीं है वह न defenders Lap बतब क्या वेडियेशन से यह कुश्चन है तो देखते हैं इस वाले पार्टिकल की वरे से इस पॉइंट पर इंटेंसिटी इधर आएगी अट्राक्टिव आएगी आई देख लेते हैं एंगल वेंगल धून लेते हैं ठीटा और यह ठीटा तो कॉंपोनेंट बना देते हैं इधर कॉंपोनेंट आएगा आए सैंत और इस सब्कॉंपोनेट आएगा आए कोस इड़ा इसको हैं रिस देखते ही देखते क्या है क्या हो गया है आप कोषिंट से स्सेट्टोस प्ता चलगिया है अब पंट यंवाहिवी आ λέए है और कितना वैल्य कॉस्ट है तो असान सा क ना होगा वह यह distance है यह हमें smaller given था तो यह distance root of r square plus a square हो जाएगा ठीक है अब intensity due to point mass gm upon distance square तो distance है root of r square plus a square अब इसका square कर लो कर लिया भाई इंटू positive positive mathematics आती है अपने को base upon happy news तो base is smaller और यह पूरा happy news है तो into smaller upon root of r square plus a square मझेदा सा relation बनता हुआ देख रहे हैं यह बंगे twice of gm into small r नीचे power देखो किसकी r square plus a square की तो यहां से भाई देखो square हो गया root का तो 1 आगी power और यहां से आधी और आगी so 1 plus half that becomes 3 by 2 यह intensity का expression बन के अपना तयार हो है अब हम तैयार हैं बाकी question देखने के लिए तो देखो जो question कह रहे हैं कि आर को टेंट सू जीरो करो कर लो भाई आर को टेंट सू जीरो करोगे intensity जीरो हो जाएगी तो crystal clear है center intensity जीरो हो गई वो तो वैसे भी हो जाती देखो अगर हम इस पर पहुंच जाते हैं यहां पर almost center पर तो इसकी वज़े से intensity इदर इसकी वज़े से इदर वो cancel करके भाई इस पॉंट पर intensity वैसे भी 0 आ जाती है अब मैं दूसरा पाट कहता हूं कि यह देखो कि अगर आर infinity होगा तो फिर क्या होगा तो फिर क्या होगा यह चीदे चोटे लगने लगेंगी इनके बीच का चोड़ा लगने लगेगा दूर जाने है इसका मतलए जो smaller की value है वो a से जादा होने लगेगी करो भई फिर smaller की value a से जादा करो करी हमने तो फिर क्या होगा यह यह यहां पर neglect होना शुरू हो जाएगा तो यह expression intensity का होने ल हो गया अरे तो यह relation आ गया तो आई सोफ जी एम अपॉन आर्स पर यह बिलकुल ऐसा हो गया सोचो कि पर दूर से इनके बीच का डिस्टेंस नहीं आ रहा दूर से इनके बीच का डिस्टेंस नहीं आ रहा जोगे सिंगल मास बन गया तुए और यह दूर से आप देख रहे ह पॉइंट अवास की फील्ड आगी जी इंटू टू एम ऐसा लिखके लिखो जी इन टू टू एम अपॉन आप्स को बिलकुल पॉइंट माँ जैसा लग गया ठीक है अब ओर दूर चले लिए और चैंस ने इंफिनिटी तो आए जी इंटू दू एम अपॉन इंफिनिटी स जीरो तो मामला क्या है वह अच्छा ना पड़ेगा जांकर माक्सिमा होई थी चलो धूंडे कैसे इस फंक्शं को डिफरेंशेट करते हैं तो डिय अपॉन डियार निकालते हैं तो ट्वाइस ओव जीयम आशेट इस को डिफिनिटे करते हैं डिविशन रूल लगेगा डिविशन रूल तो डिनॉमिनेटर और स्क्वेर प्लस ए स्क्वेर पावर थ्री बार दू इंटु डिफरेंसेशनल न्यूमरेटर वाल हो गया तो जगे बनानी पड़ेगी इसको पहले हैं यह रेस करता पॉइंट मास की चल्चा तो फतम ही होगी करें तो जगे बने तुर बहुत तो चलो अब लेखो यह वगिया इंटू डिफरेंसेशन ओ नूमरेटर बना गया 7 अिहाँ तो पावर कितनी है 3 by 2 into r square plus a square पावर कितनी हो जाएगी 3 by 2 minus 1 half हो जाएगी कैसे फॉर्मूला पता ही है था उन्हें x power n क्या होता है n into x power n minus 1 after differentiation और फिर चेन रूल तो r square का differentiation कितना हो गया 2r यह तो constant है पे 2r आ गया और divided by denominator square so that is r square plus a square का whole q यह होता है differentiation का formula किसका product rule का बन गया आगया अब क्या करना है maximize करने के एक को जीरो एक को जीरो कर दिए अब देखो वही क्या बना इस तो देखते हैं क्या बना जीरो करके हमें पढ़ा चल रहा है numerator में इसमें से और इसमें से एक तरह टू कैंसल हो गया यहां से आपका root of r square plus a square common आ जाएगा कि यह आगया common यह हो गया r square plus a square minus यहां से 3 r square minus 3 r square equal to zero बाती तो सब ब्रैकेटिकल आ रही है यह जीरो के बराबर हो गया तो क्या मिला रेखो तो यह पूरा जीरो कर तो यह तो 0 होगा नहीं यहीं 0 होगा तो इससे मिला अपने को that is r square plus नहीं a square equal to यह उदर जाके 2 r square हो गया तो फिर यहां से r की value मिल जाती है what is the value for the r r becomes plus minus a upon root 2 यह मिल लिया इस position पर इस variation का intensity का maxima है मतलब मतलब अगर आब इसका variation मना होगे तो intensity center पर 0 राइस करेगी maximum फिर कम होगी और infinity पर जाके 0 हो जाए किस पॉइंट में maximum होगे that is r equal to plus a upon root 2 और ऐसा point इसके सिर्व right को नहीं होगा left को भी होगा तो वह आपके डूसरे root को take care करेगा like this यह particular point क्या आया r equal to minus a upon root 2 है ना बहुत ही खुबसूरत graph और यह बहुत हुबसूरत question इसके साथ में खतम होता है it we coming back with the improvise question in the next class thank you झाल झाल झाल